Hello and welcome to Amy Crazy Tadka. मेरा नाम है अमृता। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ में अमेजिंग टिप शेयर करने वाली हूँ जो आपकी बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। मेरे चैनल पे आपको ऐसे इंटरेस्टिंग टिप्स मिलते रहते दोस्तों, वो भी रोज। इसीलिए अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जल्दी से जल्दी कर लीजिए और बेल आइकन के साथ, ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस मेरी आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, अब बनाए अपने बालों को जड़ से लंबा, घना और काला। आज जो हेयर टॉनिक हम बनाने वाले हैं वो आपके बालों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। तो आज बहुत ही आसान से तरीके से मैं आपको बालों के लिए हेयर टॉनिक बनाना बताऊंगी। दोस्तों, आजकल गंजेपन की समस्या जो है वो बढ़ती जा रही है, हेयर फॉल रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो आजकल बाल झड़ने की, गंजेपन की समस्या से हर कोई जूझ रहा है। ऐसे में ये हेयर टॉनिक आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगा, इसलिए ज़बरदस्त वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ जो आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। सबसे पहले देख लेते हैं कि इस हेयर टॉनिक को बनाने के लिए हमें किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत लगेगी। सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट हमने यहाँ पे लिया है वो है बे लीफ, यानी कि तेज पत्ता। हम सभी के किचन में होता है, हमारे खाने के स्वाद को बढ़ाता है, साथ ही साथ हमारे स्कैल्प के लिए, हमारे बालों के लिए तेज पत्ता बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। दोस्तों, शायद आपको ये नहीं पता होगा कि स्कैल्प के बैक्टीरिया और फंगल इन्फेक्शन से लड़ने में तेज पत्ता बहुत ही मददगार साबित होता है। साथ ही तेज पत्ता बालों को झड़ने से रोकने के साथ ही साथ बालों की ग्रोथ में भी मदद करता है। तेज पत्ते में कुछ ऐसे नेचुरल ऑयल होते हैं जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं, साथ ही साथ सभी परेशानियों से भी निजात दिलाते हैं। कई बार क्या होता है दोस्तों कि हमारे बाल झड़ने की एक वजह ये भी होती है कि हमारे बालों में, हमारे स्कैल्प में किसी तरीके का इन्फेक्शन होता है, चाहे वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो या फंगल इन्फेक्शन हो। इससे भी कई बार हेयर फॉल होता है। तो इसीलिए हमारे बालों का साफ सुथरा होना बहुत ज़रूरी है। कुछ बे लीफ को छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरीके से तोड़ लें ताकि इसका सभी ऑयल निकल सके। अगली चीज़ जो हमें लगने वाली है वो है फेनुग्रीक सीड्स, यानी कि मेथी के दाने। मेथी जो है दोस्तों हमारे स्कैल्प को पोषण देती है, साथ ही हमारे बालों को बढ़ने में मदद करती है। दोस्तों, मेथी के दानों के उपयोग से आप काफ़ी हद तक अपने बालों से रिलेटेड, स्कैल्प से रिलेटेड सारी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। मेथी जो है दोस्तों आपके हेयर फॉलिकल्स को मजबूत करती है, बालों के झड़ने को रोकती है। मेथी के दानों से आप डैंड्रफ से भी छुटकारा पा सकते हैं। साथ ही इसके इस्तेमाल से दोस्तों गंजेपन की शिकायत भी दूर होती है और साथ ही बालों को मजबूत और घना बनाती है मेथी के दाने। मेथी के दानों में भरपूर मात्रा में पोटेशियम होता है और ये जो पोटेशियम होता है वो आपके बालों को सफ़ेद होने से रोकता है। और यदि मान लीजिए प्री मैच्योर हेयर ग्रेइंग की समस्या शुरू भी हो गई है तो ये आपके बालों को जड़ से काला बनाएगा। दोस्तों, मेथी को कई तरीके से बालों पर इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे मेथी को पानी में उबालकर उसका टोनर बनाया जा सकता है, तेल में पकाकर उसका तेल बनाया जा सकता है, या फिर हेयर मास्क के रूप में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। किसी न किसी रूप में मेथी का अपने बालों पर इस्तेमाल ज़रूर करें। एक पतीले में एक बड़ा ग्लास पानी ले लिया है, उस पानी में एक बड़ा चम्मच मेथी के दाने डाल दिए हैं और करीब 8 से 10 छोटे छोटे टुकड़ों में करके तेज पत्ते इसमें डाल दिए हैं। आप इस हेयर टॉनिक को ज़्यादा बना करके भी रख सकते हैं, क्योंकि बार बार बनाने का इतना समय नहीं रहता है तो एक ही बार में आप बना करके रखें, स्टोर करके आप इसे रख सकते हैं। आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रखें। इस हेयर टॉनिक के लिए जो अगली चीज़ हमें लगने वाली है वो है प्याज का छिलका। जी हाँ दोस्तों, इसमें हमें प्याज नहीं लेना है बल्कि प्याज का छिलका लेना है। बिल्कुल लाल छिलके वाला प्याज आप यहाँ पे लेंगे, सफ़ेद वाला प्याज आपको नहीं लेना है, लाल वाला लेना है, क्योंकि लाल छिलके वाले प्याज में बहुत अधिक मात्रा में सल्फर होता है और साथ ही इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी भरपूर मात्रा में होती है, जिसके कारण हमारे बालों की जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी होती है। दोस्तों, प्याज के छिलकों में ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो हमारे सफ़ेद बालों को जड़ से काला बनाने की ताकत रखते हैं। करीब दो प्याज के छिलके हमें इसमें लगने वाले हैं। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इस पानी को आपको 10 मिनट तक कम से कम लो से मीडियम फ्लेम पे खूब अच्छी तरीके से उबालना है। अब आप देख सकते हैं कि पानी का जो रंग है वो धीरे-धीरे चेंज हो रहा है। बिल्कुल लो से मीडियम फ्लेम पे खूब अच्छी तरीके से आप इसको उबाल लें ताकि प्याज के, फेनुग्रीक सीड्स के, तेज पत्ते के सारे पोषक तत्व इस टोनर में आ जाएं। ये जो हेयर टॉनिक हम बना रहे हैं ना दोस्तों, कि ये आपके बालों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। ये आपके बालों की संपूर्ण केयर करेगा, आपके बालों का झड़ना रुकेगा, साथ ही साथ आपके बालों से रिलेटेड जो भी परेशानी है वो सारी दूर हो जाएगी। आप देख सकते हैं कि बढ़िया अच्छा ये उबल रहा है। दोस्तों, इस टोनर को बनाने के लिए जो तीनों ही चीज़ हमने ली है वो हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये टोनर इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है दोस्तों कि कहीं पे स्कैल्प पे यदि आपके बाल ज़्यादा झड़ गए होंगे किसी एरिया से तो गंजापन जो है नज़र आने लगता है, तो वहाँ पर भी बाल उगना शुरू हो जाएंगे। आप इसे रेगुलरली लगाना शुरू करें दोस्तों। कैसे लगाना है, कब लगाना है, सारी डिटेल्स इस वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करूंगी। 10 मिनट खूब अच्छी तरीके से इसे उबाल लिया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम छान लेंगे। इस टोनर के इस्तेमाल से आपके रूखे बेजान बालों में फिर से दोबारा से शाइन आएगी, जान आएगी। प्याज के छिलके में विटामिन ए होता है, बी होता है, सी होता है, जो कि आपके हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है। तो ये जो हेयर टोनर है दोस्तों, मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में बनाया है और इसे हम स्टोर करेंगे, फ्रिज में रख देंगे, स्टोर करके भी रख सकते हैं, बार-बार आपको बनाना नहीं पड़ेगा। किसी बॉटल में आप इसे भर के रख दें। आप इस हेयर टोनर को आपके बालों पर रात भर लगा करके भी रख सकते हैं। सुबह सुबह चाहे तो आप हेयर वॉश कर ले, या फिर आप नहाने के, हेयर वॉश करने के दो घंटे पहले भी इसे लगा सकते हैं। कम से कम दो घंटे आप इसे ज़रूर लगा के रखें दोस्तों, ताकि आपको इसका हंड्रेड परसेंट फ़ायदा मिलेगा। क्योंकि अगर आप इसे लगाते हैं और तुरंत हेयर वॉश करते हैं तो उतना ज़्यादा फ़ायदा आपको इसका नहीं मिलता है। और ये जो तीन चीज़ हमने इसमें डाली है दोस्तों, ये आपके बालों को झड़ने को तुरंत ही रोक देगी। इसके इस्तेमाल से आपके बालों में चमक आएगी, बाल शाइन करने लगेंगे और रूखे बेजान बालों में भी जान आ जाएगी। इसके इस्तेमाल से आपके बालों में नेचुरल चमक आएगी। अब ये एकदम गरम-गरम है, इसे हम ठंडा होने देंगे, फिर एक बॉटल में इसे हम भर लेंगे। स्प्रे की बॉटल कोई भी आप ले लें।
अब देखिए पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। एक स्प्रे की छोटी सी बॉटल मैंने ले ली है ताकि तुरंत ही इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं इससे। ये जो ऐसी छोटी स्प्रे की बॉटल्स होती है ना दोस्तों, ये 20-30 रुपए की बॉटल होती है। लोकल मार्केट में आपको मिल जाती है या फिर आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगी। तो थोड़ी क्वांटिटी मैं इस बॉटल में भर लेती हूँ और बची हुई क्वांटिटी मैं दूसरे दूसरे बड़े बॉटल में भर लूँगी। अभी मैं आपको इसका एप्लीकेशन बता रही हूँ किस तरीके से आपको इसे अपने बालों पे अप्लाई करना है। दोस्तों, हमें अपने बालों की पूरी पूरी केयर करनी चाहिए। जितनी अच्छी हम अपने बालों की केयर करेंगे, हमारे बाल उतने ही मजबूत होंगे। आप इस रेमेडी को आज से ही अप्लाई करना शुरू करें दोस्तों। इस रेमेडी से आपको इतना ज़्यादा फ़ायदा होगा कि आप खुद सोच ही नहीं सकते। यदि आप अपने बालों के झड़ने से परेशान हैं, डैंड्रफ से परेशान हैं, जू से परेशान हैं, या फिर आपके बालों में प्री मैच्योर ग्रेइंग की समस्या हो रही है दोस्तों, तो इस हेयर टोनर का इस्तेमाल आज से ही करना शुरू कर दें। अगर आपके पास इस तरीके की स्प्रे की बॉटल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इस टोनर को कॉटन की मदद से भी लगा सकते हैं। और इस टोनर को लगाने के बाद हल्के हल्के अपने हाथों से मसाज करें, फिंगर टिप्स से मसाज करें। नेल्स, आपको नाखून बिल्कुल भी अपने स्कैल्प पे नहीं लगाना है, फिंगर टिप्स से ही हमेशा मसाज करें। ये टोनर आपके बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, एकदम आयुर्वेदिक नुस्खा है दोस्तों। बिल्कुल नेचुरल चीज़ों से हमने इस हेयर टोनर को बनाया है जो कि आपके बालों को सारे पोषक तत्व देगा, सारे न्यूट्रिएंट्स देगा। तो इस हेयर टोनर को आप ज़रूर ट्राई करें। मुझे कमेंट में बताइए कि आपको मेरी ये जो रेमेडी है वो कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स फैमिली में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए।
तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।